सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार let's crack bank exam पे। दोस्तों सुबह हो चुकी है और आपके लिए piyush Sir ताज़ा तरीन खबरें लेकर के आ चुके हैं, तो फटाफट से जुड़ जाइए और सेशन को एक बार दबा के शेयर कर दीजिए। दोस्तों अपनी क्लास रोज सुबह साढ़े पाँच बजे let's crack bank exam पे होती है, डेली नॉन स्टॉप क्लास। तीन बजे यहाँ पर हम लोग दोस्तों मार्च का मंथली करंट अफेयर रिवीजन कर रहे हैं ऐप पर, अनअकैडमी लर्नर ऐप पर। दोस्तों जी ए बाई piyush Sir टेलीग्राम पे आपको इसका लिंक और पीडीएफ आपको सभी चीज़ें प्राप्त हो जाती है, जितना भी मेरे जो है लेक्चर्स होते हैं। ठीक है, पाँच बजे आज से वाईफाई स्टडी 2.0 पे भी क्लास शुरू हो रही है, है ना। थोड़ा सा एग्जाम के बाद हम लोग थोड़ा सा होली का रेस्ट किए, लेकिन अब फिर से एग्जामिनेशन के लिए लग जाएंगे, तो आज से यहाँ पे जो है शुरू जो है हो जाएगी। Thank you निधि, सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। दोस्तों PSR10 code use करने पे आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, प्लस सब्सक्रिप्शन पे आपको डिस्काउंट मिलेगा जो भी अवेलेबल होगा। प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पे आपको सारे बैचेस के अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाते हैं, ये जितने भी मेरे भी rbi assistant के लिए बैच है। तो दोस्तों अनलिमिटेड एक्सेस आपको सारे कोर्सेज का, सारे टीचर्स का, सारे लाइव क्लासेस का, रिकॉर्डेड सेशन का, स्टडी मटेरियल का, टेस्ट का, सभी चीज़ें का लिमिटेड एक्सेस आपको प्लस में मिल जाता है। पीडीएफ्स, आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं सेल्फ स्टडी में, और आप अपने जो है क्लास के दौरान अपने टीचर से बात भी कर सकते हैं। और अगर प्लस की जगह आइकॉनिक लिया तो इन सभी में आपको प्रायोरिटीज मिल जाती है, आप सभी को प्राथमिकताएं मिल जाती हैं। दोस्तों तीन सौ पच्चीस रुपये पर मंथ आपकी कॉस्टिंग पड़ती है दोस्तों, अठहत्तर सौ रुपये। लेकिन जब आप PSR10 code use करते हैं तो आपको दस रुपये से भी कम की कॉस्टिंग पड़ती है। दोस्तों आइकॉनिक जिसमें कि प्रायोरिटी मिलती है उसमें तीन सौ नब्बे रुपये पर मंथ की कॉस्टिंग आती है। कन्नड़, तमिल, तेलुगु, इन सभी जो नए गोल्स हैं दोस्तों, इसमें आपको जो है आ, भी आज आप पढ़ाई कर सकते हैं। नए गोल्स आ चुके हैं। छब्बीस तारीख को सैटरडे को यहाँ पे स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है, जिसमें आप जो है कि स्कॉलरशिप तक जीत सकते हैं। अभी इनरोल कर ले दोस्तों, कुछ भी इनअप्रोप्रिएट लगे तो आप रिपोर्ट करके विन कर सकते हैं। तीन बजे दोस्तों डेली यहाँ पे क्लास होती है। piyush Singh को फॉलो कर लीजिए अनअकैडमी लर्नर ऐप पे। लाइव चैट में भी ऑप्शन होगा और डिस्क्रिप्शन में भी ऑप्शन होगा दोस्तों फॉलो का, टेलीग्राम का भी ऑप्शन होगा। और दोस्तों जी ए बाई piyush Sir टेलीग्राम पे तो आपको सारी चीज़ें मिली जाती हैं। जब आप मुझे फॉलो कर लोगे तो मेरे आपको six month financial current affair course और General Awareness के इंश्योरेंस टर्म कोर्स और banking awareness के कोर्स भी आपको दिख जाते हैं। ठीक है जिसमें आप सबसे नीचे जाएंगे तो आपको स्पेशल क्लास का भी जो है कि पूरा का पूरा वो मिल जाएगा मॉड्यूल। ओके दोस्तों, मार्च 2022 में नई दिल्ली दिल्ली में आयोजित चौदहवें भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से पॉइंट सही है? दोस्तों आपको पता है कि फूमियो किशिदा जो कि वहां के नए नए जो है प्रधानमंत्री हैं, वो जापान के जो प्रधानमंत्री हैं, जो जापान के पीएम है, वो भारत के दौरे पर आए पहली बार। तो इनका भी नाम याद रखिए इस मीटिंग में। देखिए यहाँ पे यह लिखा भी हुआ है फूमियो किशिदा। तो दोस्तों article 13 of India Japan CEPA comprehensive economic partnership agreement, India and Japan signed an amendment to article 7 exchange of information of the implementing agreement. तो दोस्तों ये जो सेपा एग्रीमेंट है इसमें आर्टिकल थर्ड थर्टीन और आर्टिकल सेवन में अमेंडमेंट किए गए हैं, कुछ सुधार किए गए होंगे दोस्तों द्विपक्षीय समझौते में, कुछ कमियां मिली होंगी। तो इंडिया जापान ने जो है इन्वेस्टमेंट के टारगेट को सेट किया है फाइव ट्रिलियन येन का, पांच साल में फाइव ट्रिलियन येन। येन दोस्तों जापान की करेंसी है, टोक्यो वहां की कैपिटल है, ठीक है। पांच में पांच, पांच साल में पांच, ये याद रखना है हम लोग को। करीब तीन लाख बीस हजार ऐसे कुछ करोड़ रुपए ये आते हैं भैया टोटल, है ना दोस्तों। पांच, पांच का पांचों सही है, यानी कि यहाँ पे ऑल ए बी सी यहाँ पे बात सही है, तीनों बात सही है, कोई भी बात यहाँ पे गलत नहीं है। तो फूमियो किशिदा और मोदी जी की जो मीटिंग हो गई है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे ये जो दिख रहा है ये इसी को टेलीप्रॉम्प्टर कहते हैं, जिसपे पढ़ के जो है दोनों तरफ लगे होते हैं, जिसको पढ़ के जो है बड़े-बड़े नेता बोलते हैं, तो हम लोग को लगता है कि क्या बोल रहे हैं, गजब का बोल रहे हैं भाई, गजब है कि नहीं, इतना सब दोहा कैसे याद है इनको। दोस्तों national capital region transport corporation ने जो है भारत का पहला regional rapid trans transit system train launch किया है। दिल्ली से कहां तक के लिए लॉन्च किया है? Good morning Sangeeta, Patiram, Nidhi, Basant, Sanju, Shukla, Bhavesh, Basant, Shiv Kumar, Saroj, सभी लोगों को नमस्कार। मीनेश, सभी लोगों को राधे राधे, गुड मॉर्निंग।
आज थोड़ा लेट हो गया था की जो है स्ट्रीम की वो जो है कि नहीं आई थी, इसकी वजह से हम उसका वेट करने पड़ा। तो दोस्तों ये जो है दिल्ली से मेरठ तक ये जो है रैपिड सिस्टम ट्रेन शुरू होने वाला है। इंडिया अरे भा दिल्ली से मेरठ तक जो है दोस्तों एकदम फटाफट जो है एक जो है रैपिड मेट्रो चलेगी इन दिल्ली से मेरठ के लिए। यहाँ पे दोस्तों ये मेरठ लिखा भी है और ये एनसीआरटीसी भी लिखा हुआ है। ये रैपिड मेट्रो जो है दोस्तों चलेगी। बयासी किलोमीटर लगभग इसकी जो है दूरी होगी। दिल्ली से गाजियाबाद होते हुए मेरठ जाएगी। 25 स्टेशन होंगे दोस्तों। उत्तर प्रदेश के दुहाई और मोदीपुरम में दो डिपो और जंगपुरा में एक स्टेबलिंग यार्ड भी शामिल है इसमें। ओके दोस्तों, who was recently named as member of UN's advisory board on effective multilateralism? हाल ही में प्रभावी बहुपक्षवाद पर संयुक्त राष्ट्र के सलाहकार बोर्ड के सदस्य के रूप में किसे नामित किया गया है? तो दोस्तों ये जयती घोष को नामित किया गया। किसको नामित किया गया है भैया? जयती घोष को नामित किया गया। यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल कौन है? एंटोनियो गुटेरस है दोस्तों। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के हेड कौन है? तो अब्दुल्ला शाहिद हैं। अगर बात करें यूनाइटेड नेशन में कितने मेंबर हैं, तो यूनाइटेड नेशन में 193 मेंबर है। लास्ट मेंबर साउथ सूडान है, न्यूयॉर्क में हेडक्वार्टर है। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में 15 मेंबर होते हैं दोस्तों। United Nation counter terrorism committee में टी एस तिरुमूर्ति चेयर कर रहे हैं, इंडिया हेड कर रहा है। टी एस तिरुमूर्ति भारत में के जो प्रतिनिधि हैं यूनाइटेड नेशन में इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है। ओके दो दोस्तों यहाँ पे जो है भारत की जो अर्थशास्त्री हैं Jayati Ghosh, India development economist, इनको जो है इस 12 सदस्यीय हाई लेवल एडवाइजरी बोर्ड में जो है नियुक्त किया गया। ठीक है, एडवाइजरी बोर्ड को जो को चेयर करेंगे वो एलन जॉनसन करेंगे। कौन करेंगे? एलन जॉनसन करेंगे, जो लाइबेरिया के राष्ट्रपति रहे हैं, और नोबेल लॉरिएट स्टीफन लॉफवेन करेंगे जो स्वीडन, स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर रहे। ठीक है, हाल ही में किस देश के रिसर्चर्स ने स्पेस में सैटेलाइट्स को नष्ट करने के लिए रिलेटिविस्टिक क्लाइस्ट्रॉन एम्पलीफायर आरकेए नामक एक माइक्रोवेव मशीन विकसित की है? माइक्रोवेव से वो किसी भी सैटेलाइट को नष्ट कर देंगे भाई साहब। तो दोस्तों ये काम जो है घिनौना चाइना ने किया है, ये काम दोस्तों चाइना ने जो है किया है। ठीक है, यह एक उच्च शक्ति वाले लेजर हथियार के रूप में कार्य करेगा।
तो चाइना की कैपिटल बीजिंग है दोस्तों और रेनमिनबी यहाँ की करेंसी है। दोस्तों हाल ही में 19वीं एशियाई सौ सौ यूपी बिलियर्ड चैंपियनशिप को आठवीं बार लगातार किसने जीता है? तो कोई और नाम हो ही नहीं सकता, स्नूकर हो बिलियर्ड हो दोस्तों हमारे पंकज आडवाणी, एकमात्र बेताज बादशाह अर्जुन और पुरस्कार विजेता ने कतर के दोहा में, दोस्तों ये कहाँ हुआ था? कतर के दोहा में हुआ था। अपने ही हमवतन भारत के ध्रुव सीतवाला को इन्होंने हराया है छह फ्रेम से हराकर। तो दोस्तों ऐसे ही हमवतन को जब हराए तो हारने वाले का भी नाम याद होना चाहिए। ऐसा ही क्वेश्चन अभी ESIC में मालविका हसोड और पीवी सिंधु के संबंध में पूछा था। ठीक है, 16 बिलियर्ड्स विश्व खिताब और विश्व टीम बिलियर्ड्स चैंपियनशिप जीत चुके हैं पंकज आडवाणी जी। इन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार भी मिल चुका है। United Nation International Day of Nowruz was observed across the global on, तो ग्लोब में दोस्तों पूरे विश्व में जो है 21 मार्च को नवरोज मनाया जाता है। नवरोज जो होता है पारसियों का जो है वो नौ वर्ष होता है। नौ रोज का मतलब होता है नया दिन। जैसे रोज हम लोग दिन को कहते हैं ना, रोज रोज आता आया करो, डेली आया करो, तो दोस्तों उसी तरीके से नव रोज मतलब नया दिन। तो दोस्तों the amendments to the limited liability partnership 2008 will take effect from which date? सीमित देयता भागीदारी 2008 में संशोधन किस तारीख से प्रभावी होगा? तो दोस्तों ये प्रभावी होगा 1 अप्रैल से। लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप दोस्तों ये जो है एलएलपी, जिसका प्रीवियस ईयर का टर्नओवर 40 लाख रहा हो या फिर 50 करोड़ से ऊपर ना रहा हो, उसे एलएलपी या जो है स्टार्टअप एलएलपी के रूप में जो है नामित करने की जो है सरकार के पास शक्तियां रहेंगी। ओके, 1 अप्रैल से ये लागू होगा। दोस्तों जर्मनी ने रूस पर अपनी डिपेंडेंसी कम करने के लिए किस उत्तर पूर्वी देश के साथ ऊर्जा समझौते पर हस्ताक्षर किए? देखिए दोस्तों जर्मनी जो है गैस और ये ऑयल जो है रशिया से बहुत खरीदता था, लेकिन क्योंकि अभी प्रतिबंध लगा रहे हैं सभी देश रशिया पे, तो अब जो है ऑप्शन भी चाहिए उनको, तो इन्होंने कतर से जो है ऊर्जा समझौते पर डील किया है। रशिया पे प्रतिबंधों का बहुत सारे देशों को फायदा होगा, बहुत सारे देश जो है को जो है ऑर्डर मिलना शुरू होंगे जो वो उस देश से खरीदता था। जो रशिया ने यूक्रेन पर आक्रमण किया है तो ये गैस का सबसे बड़ा सप्लायर रहा है जर्मनी को। अब जर्मनी जो है कतर से खरीदेगा। अब किससे खरीदेगा? कतर से। Qatar Doha Riyadh, Qatar Doha Riyadh. Qatar के दोहा में हमाद एयरपोर्ट है दोस्तों, जो दुनिया का सबसे बेस्ट एयरपोर्ट है। और जायर अल बहर दोस्तों ये जो है इसी के साथ जो है भारत की एक्सरसाइज होती है कतर के साथ, भारत की। कतर में ही दोहा में दोस्तों 2022 का फीफा वर्ल्ड कप भी होगा। 2022 स्पोर्ट्स स्टार एसएस अवार्ड में पुरुष वर्ग में sports star of the year का पुरस्कार किसे मिला है? 2022 स्पोर्ट्स स्टार एसएस अवार्ड में पुरुष वर्ग में sports year of the year award, sports star of the year award दोस्तों नीरज चोपड़ा जी को मिला है। किसको मिला है? नीरज चोपड़ा जी को मिला है। ठीक है दोस्तों, वर्ल्ड वाटर डे जो है पूरी दुनिया भर में किस दिन मनाया जाता है? 22 मार्च को मनाया जाता है, 22 मार्च को। अच्छा, वाटर में जो है यूपी को अवार्ड मिला था ना वाटर में, देखो ठीक इसी के एक महीने बाद चले जाना 22 अप्रैल को, तो अर्थ डे मनाया जाता है। वाटर अर्थ पे ही तो है, अर्थ वाटर से ही तो बना हुआ है, तो 22 मार्च वाटर, 22 अप्रैल जो है अर्थ। दोस्तों आज 23 मार्च है, शहीदों की बरस पे लगेंगे हर बरस मेले, वतन पर मरने वालों का बस यही बाकी निशान होगा। सुखदेव जी, राजगुरु जी और शहीद आजम भगत सिंह जी को आज ही के दिन ऑपरेशन ट्रोजन हॉर्स के तहत एक दिन पहले ही धोखे से अंग्रेजी सरकार ने फांसी दे दी थी और उनको जेल के पीछे से दरवा दीवार तोड़ के उनकी लाश के टुकड़े टुकड़े करके ले जाके सतलुज पार जला रहे थे। बाहर जनता की भीड़ इकट्ठी हो गई थी। इनको लगता था कि अगर एक दिन बाद जलाया जाएगा तो यहाँ पे और भीड़ इकट्ठी हो जाएगी, एक दिन बाद अगर फांसी दी जाएगी तो, इसलिए उन लोगों ने ये कायराना काम किया था। और उस समय जब सतलुज के पार आग जलते हुए देखा लोगों ने, तो तुरंत जो है पूरी भीड़ वहां पहुंच गई। उनको समझ में आ गया था कुछ गड़बड़ हो रहा है, और जब देखे तो उन्होंने उनकी लाशों को भी छत विछत कर दिया था दोस्तों, मतलब उनको काट काट के ले गए थे बोरे में भर के। इस तरीके से शहीद का अपमान किया था इन अंग्रेजों ने दोस्तों, क्योंकि इनकी जो है अदालत से ही जो है चूल्हे हिला दी थी हमारे भगत सिंह ने अपनी सोच से। और इनको बचाया भी जा सकता था दोस्तों, क्योंकि इसी मार्च में 1931 में जो दांडी मार्च का एक साल पूरा हुआ नमक कानून का, तो दोस्तों जो है पैक्ट हुआ था।
और उस पैक्ट में जो है इन्हें जो है बचाया जा सकता था दोस्तों, क्योंकि गांधी जी चाहते तो बहुत सारी जो है बातें अंग्रेज सरकार ने जो है उसमें किताब में भी लिखा था, जिसने पैक्ट किया था उसका नाम नहीं याद आ रहा है मुझे, साइमन की क्या नाम था उसका, कि अगर ये चाहते तो हम छोड़ देते, लेकिन इन्होंने कुछ बात ही नहीं करी। तो इस तरीके की भी जो है उसकी किताब से ये जो है निकल के चीजें आती हैं। तो दोस्तों मीठे पानी के महत्व को उजागर करने के लिए हर साल 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। उन्नीस सौ तिरानवे से लोग मनाते हैं दोस्तों। हमारे यहाँ भी जल जीवन मिशन, जल शक्ति मंत्रालय 2024 तक सबके, 2024 तक सबके पास घर पहुंच जाए। तो दोस्तों सबके पास पानी पहुंच जाए पीने योग्य। गोवा ने पहला काम किया कि पहले सबसे पहले जो है पहुंचाया, पुरी ने सबसे पहले शहरों में पहुंचाया पानी। तो अभी ESIC में जल शक्ति मंत्रालय पूछा भी था, जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत हैं और जोधपुर से आते, ये क्वेश्चन भी पूछा गया था, है कि नहीं? क्लियर है? चलिए दोस्तों, एन बीरेन सिंह जी ने हाल ही में लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए मणिपुर के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। मणिपुर के वर्तमान राज्यपाल कौन? दोस्तों अभी 5 राज्यों में चुनाव हुआ है ना, यूपी में बीजेपी की सरकार बनी दोबारा, गोवा में दोबारा, मणिपुर में दोबारा, उत्तराखंड में दोबारा, 4 जगह तो बीजेपी की सरकार दोबारा बन गई, यानी कि एंटी इनकम्बेंसी नहीं प्रो इनकम्बेंसी वोट पड़ गया। जहां पड़ा एंटी इनकम्बेंसी वहां कांग्रेस थी, वहां पे आम आदमी पार्टी जीत गई। तो दोस्तों यहाँ पे मणिपुर जो है, जहां पे केबुल लामजाओ एक तैरता हुआ दुनिया का एकमात्र नेशनल पार्क है, वहां पे भी जो है एन बीरेन सिंह जी ने दूसरा कार्यकाल संभाल लिया है। यहाँ के राज्यपाल है ला गणेशन। यहाँ पे दोस्तों सिरोही नेशनल पार्क भी है, ठीक है, मणिपुर में। तो ये चीज जो है सत्ता में वापसी कर ली है। निम्नलिखित में से किस मेट्रो कर्मचारी ने सभी मेट्रो स्टेशनों पर यात्रा करने का सबसे कम समय में जो है यात्रा कर लिया, सभी स्टेशनों पर यात्रा कर लिया, ऐसा करने का Guinness book of world record में प्रवेश किया है? तो किस मेट्रो के कर्मचारी ने किया है? तो दिल्ली मेट्रो के कर्मचारी ने किया। क्या किया भैया? दिल्ली मेट्रो ने पहली ड्राइवरलेस ट्रेन भी चलाई, कैशलेस पार्किंग सेवा दी कश्मीरी गेट मेट्रो स्टेशन पे, वेस्ट टू एनर्जी का सोलर प्लांट भी लगाया था डीएमआरसी ने। अब भैया डीएमआरसी के एम्प्लॉय जो है प्रफुल्ल सिंह, इन्होंने क्या किया है कि जितना भी दो सौ चौवन स्टेशन था, दो सौ चौवन स्टेशन दिल्ली मेट्रो का 348 किलोमीटर कवर किया है जस्ट 16 घंटे 2 मिनट में। 16 घंटे 2 मिनट में 348 किलोमीटर जो है में सभी स्टेशन कवर करके दोस्तों इन्होंने Guinness book of world record बनाया है। ठीक है, Sadar Bazar police station best police station, very good Shukla, very good. दोस्तों किस देश ने पूर्व अमेरिकी दूत शंकर प्रसाद शर्मा को भारत का नया राजदूत बनाया है? तो दोस्तों नेपाल में जो है, नेपाल के शंकर प्रसाद शर्मा जो कि अमेरिका में राजदूत हुआ करते थे, एम्बेसडर, अब वो भारत में जो है नेपाल के राजदूत हो गए हैं शंकर प्रसाद शर्मा। ठीक है दोस्तों, प्रभु राम शर्मा नेपाल के जो जनरल हैं उनको भी हमने भारत के जनरल की मानद उपाधि दी थी। हमारे जनरल मनोज मुकुंद नर, नरवणे को उन्होंने दी थी। ये चलता है। नेपाल ने धारचूला में जो है और भारत के बीच में एक पुल भी बन रहा है। ठीक है, नेपाल की कैपिटल काठमांडू है दोस्तों, जहां सार्क का मुख्यालय है। विद्या देवी भंडारी ने दोस्तों इसे नियुक्त किया। विद्या देवी भंडारी यहाँ की राष्ट्रपति हैं और शेर बहादुर देउबा यहाँ के दोस्तों प्रधानमंत्री हैं नेपाल के। नेपाल ने दोस्तों अभी जिसे वो सागर माथा कहते हैं, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई जो है 88.86 सेंटीमीटर जो है बढ़ी हुई बताई है। ठीक है, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई जो है छियासी सेंटीमीटर बढ़ी हुई बताई है, 0.86 मीटर बढ़ी हुई बताई है। ठीक है दोस्तों, पंजाब के जो है भगवंत मान नए जो है मुख्यमंत्री बन गए हैं, आम आदमी पार्टी की सरकार आ गई है। हरभजन सिंह को राज्यसभा सदस्य बनाया गया, जो कि क्रिकेटर रहे हैं, स्पिनर रहे हैं, टर्बनेटर हम लोग जानते हैं। ठीक है, समझ रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे पंजाब का नया एडवोकेट जनरल किसको बनाया गया है? अनमोल रतन सिद्धू को। अनमोल रतन सिद्धू को जो है दोस्तों यहाँ पंजाब का नया महाधिवक्ता बनाया गया। पंजाब की जो कैपिटल है दोस्तों वो चंडीगढ़ है। Auto first application has been launched by which bank to offer fully automated auto loans? तो दोस्तों पंजाब के जो राज्यपाल हैं वो हमारे साउथ में थे पहले, तमिलनाडु में। उनका नाम था क्या? बनवारी लाल पुरोहित।
यही नाम था ना जी, वो जो है पंजाब के चंडीगढ़ के जो है राज्यपाल बने थे। तो दोस्तों ये ऑटो फर्स्ट एप्लीकेशन जो है किसने लॉन्च किया है ऑटोमेटेड ऑटो लोन के लिए? ये एचडीएफसी बैंक ने लॉन्च किया। एचडीएफसी बैंक के हेड है शशिधर जगदीशन, 1994 में आई थी, मुंबई हेडक्वार्टर है। HDFC bank startup Unnati programme, green and sustainable FD, हर गांव हमारा सलाम दिल से, डॉक्टर्स इंजीनियर सबके लिए है ना, चैटबॉट ईवा, बहुत सारी चीजें हैं दोस्तों एचडीएफसी बैंक के साथ। एशिया मनी पोल में बेस्ट बैंक, हमेशा भारत का सबसे मूल्यवान बैंक है दोस्तों, मार्केट कैपिटलाइजेशन में सेकंड नंबर पे आता है कंपनियों में। दोस्तों which institution has set up a new interdisciplinary water management and policy centre called Aqua Map to solve water problems in India? तो दोस्तों ये जो है वाटर प्रॉब्लम को समाप्त करने के लिए आईआईटी मद्रास में जो है एक्वा मैप नाम से एक वाटर मैनेजमेंट और पॉलिसी सेंटर को सेटअप किया गया है। आईआईटी मद्रास की अगर बात की जाए तो दोस्तों आईआईटी मद्रास देश का बेस्ट इंस्टीट्यूट चुना गया था, इंजीनियरिंग में भी और ओवरऑल में भी आईआईटी मद्रास बेस्ट है। आईआईटी मद्रास में ही एक जो है नियो बोल्ट नाम का व्हीलचेयर का भी जो है इजाद किया गया था। तो Aqua Map centre for water management and policy, Aqua Map, IIT Madras. Water day के दिन ही शुरू किया गया होगा दोस्तों, 22 मार्च को, है ना, वाटर प्रॉब्लम्स के लिए। दोस्तों सरदार बर्दी मुहामेदो किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किए गए हैं? तो ये दोस्तों तुर्कमेनिस्तान के किए गए। तुर्कमेनिस्तान की जो कैपिटल है अशगाबात, ये दोस्तों विदेशी कामगारों के लिए पिछले साल सबसे महंगा शहर था विदेशी कामगारों के लिए। इस बार सबसे जो कॉस्टलीएस्ट सिटी है वो आपकी तेल अवीव है, जो इजराइल की पुरानी कैपिटल है, जहां यूएई ने अभी अपना एम्बेसी ओपन किया। मनत यहाँ की दोस्तों करेंसी है तुर्कमेनिस्तान की। ओके, क्लियर है। सबसे सस्ता शहर जो है दुनिया का है वो है सीरिया का दमस्कस। ईज ऑफ लिविंग में भी सबसे डाउन पे है। दुनिया का सबसे महंगा शहर जो है वो आपका तेल अवीव है। सबसे सेफ शहर जो है कोपेनहेगन है। ईज ऑफ लिविंग में सबसे बेस्ट जो है वो है ऑकलैंड, न्यूजीलैंड का। दोस्तों वर्ल्ड वाटर डे की इस बार की थीम क्या थी? 22 मार्च को वर्ल्ड वाटर डे मनाया गया। तो ground water making the invisible visible, making the invisible visible, invisible को विजिबल करिए, ग्राउंड वाटर पे काम करिए। ग्राउंड वाटर को कैसे आगे बढ़ाया जाए, ये जो है दोस्तों इसका पूरा थीम है। ये देखिए यूनाइटेड यूनेस्को, यूनाइन वाटर, इन सब की जो है यहाँ पे फोटो भी आ गई है पार्टनर के रूप में। दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो इस बार वर्ल्ड बैंक ने एक रिवार्ड प्रोग्राम चलाया है जिसमें जो है भारत के राज्यों को लोन मिल रहा है। किस वजह से बताइए? रिवॉर्ड का फुल फॉर्म किसका है बताइए? दोस्तों मीठे पानी के महत्व पर जागरूकता बढ़ाने के लिए उन्नीस सौ तिरानवे से हर साल 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। दोस्तों मीठे पानी की सबसे बड़ी झील जो है वुलर झील है कश्मीर में, जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। संयुक्त सैन्य अभ्यास लेमितिये का जो द्विवार्षिक प्रशिक्षण कार्यक्रम है उसका कौन सा एडिशन दोस्तों हो रहा है? तो दोस्तों इसका नाइन्थ एडिशन हो रहा है, लेमितिये का नाइन्थ एडिशन दोस्तों हो रहा है, ठीक है, क्लियर है। कहाँ आयोजित किया जा रहा है? सेशल्स में आयोजित किया जा रहा है। सेशल्स की भी करेंसी रुपया ही होती है दोस्तों, और सेशल्स की जो कैपिटल है वो है विक्टोरिया, ठीक है, क्या है? विक्टोरिया। किस बैंक ने स्मार्ट हब व्यापार कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है? Which bank has announced the launch of smart hub Vyapar programme? तो दोस्तों ये एचडीएफसी बैंक ने स्मार्ट हब व्यापार प्रोग्राम कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है। एचडीएफसी बैंक ने दोस्तों अभी पेटीएम के साथ भी टाई अप किया था, आपको याद होगा। इसका चिल्लर है, पेजैप ऐप, बहुत सारे पेजैप ऐप है, बहुत सारे ऐप हैं, ठीक है। तो दोस्तों एचडीएफसी बैंक ने स्मार्ट हब जो है प्रोग्राम चलाया है। किस खिलाड़ी ने 2022 स्पोर्ट्स स्टार एसएस अवार्ड में sports star of the year female का पुरस्कार जीता है? पुरुषों में नीरज चोपड़ा ने जीता है दोस्तों, और महिलाओं में जो है वो जीता है मीराबाई चानू ने। मीराबाई चानू एमवे की ब्रांड एम्बेसडर हैं, एडिडास की स्टेन प्ले की हैं, मणिपुर की एसपी हैं। और दोस्तों ये जो है एमवे की हो गई, एडिडास स्टेन प्ले की हो गई, और भी कुछ था ना इनके साथ। टोक्यो में 49 केजी कैटेगरी में दोस्तों इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था, इन्होंने जीता था, और इन्होंने जो है और रवि दहिया ने सिल्वर जीता था।
इन्होंने दोस्तों sports women of the year individual sports का पुरस्कार भी जीता है, ठीक है, जिसे उन्होंने लवलीना बोरगोहेन के साथ जो है मिलकर साझा किया है। लवलीना बोरगोहेन आसाम की पहली जो है महिला विजेता थी। पुष्कर सिंह धामी दोस्तों जो है उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कब शपथ लेंगे? पुष्कर सिंह धामी अपनी विधायक का सीट जो है खटीमा से हार गए, उसके बावजूद दोस्तों क्योंकि पुष्कर सिंह धामी की वजह से ही सात महीने में पिछले पांच साल में के कार्यकाल में तीन बार मुख्यमंत्री बदले गए, आखिरी में सात महीने पहले पुष्कर सिंह धामी को बनाया गया। उसके पहले त्रिवेंद्र सिंह रावत थे, तीरथ सिंह रावत थे, पुष्कर धामी बने दोस्तों और इन्होंने जीत दिला दी। अब ये अपना चुनाव हार गए, अपने अपने विधायकी का जो है इन्होंने परवाह नहीं किया, राज्य में जिताने पे इनका फोकस था। और ये दोस्तों हारने के बाद भी ये विधायक दल ने इन्हें अपना नेता चुन लिया है और अब जो है दोस्तों 23 मार्च को ये शपथ लेंगे, यानी आज। और फिर परसों जो है 25 मार्च को योगी जी शपथ लेंगे यूपी में। इकाना स्टेडियम लखनऊ में पूरी भव्य जो है शुरुआत हो चुकी है, मतलब तैयारियां जोरों शोरों से चल रही हैं। 23 मार्च से याद आया कि शहीद भगत सिंह के गांव में भगवंत मान जी ने जो है पंजाब के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी खटकर कला में। और दोस्तों 23 मार्च को उन्होंने सार्वजनिक अवकाश घोषित कर दिया है। भगत सिंह की और अंबेडकर साहब की मूर्ति के लिए भी दोस्तों विधानसभा में पारित कर दिया है। तो देहरादून के परेड ग्राउंड में दोस्तों दोपहर साढ़े तीन बजे ये आयोजन होगा। देहरादून में ही दोस्तों आर्मी का सबसे पुराना कॉलेज 1922 का बना हुआ, जिसमें अब लड़कियों की एंट्री जो है वो कर दी गई है। उत्तराखंड के दोस्तों राज्यपाल जो है वो गुरमीत सिंह है, जो इन्हें जो है वो दिलाएंगे। दोस्तों किस राज्य ने हाँ हाँ मेरा काजू कतली तुम लोग बंद कर दोगे? हैं, ऐसे करोगे? मतलब सर्दी हो गई तो तुम लोग ऐसे करोगे मेरे साथ? दोस्तों तो पंजाब ने जो है ये किया है, ठीक है। किस शहर ने द कश्मीर फाइल की स्क्रीनिंग के मद्देनजर कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए 21 अप्रैल तक धारा 144 लागू कर दी है? दोस्तों विवेक रंजन अग्निहोत्री जो है इसके डायरेक्टर हैं और पल्लवी जोशी जो है इनकी वाइफ है दोस्तों, जो डायरेक्टर है, जिन्होंने मालविका मेनन जेएनयू के प्रोफेसर का रोल किया था। दोस्तों राजस्थान सरकार में जो है कोटा में एक 22 मार्च से 21 अप्रैल तक 144 लगा दी ताकि कोई ये पिक्चर देखने ना जा पाए। सोचिए इस पिक्चर को देखने से रोकने के लिए सरकार क्या-क्या कर रही है।
सोचिए कि फिर ये लोग कहते हैं कि हम चार राज्य में कैसे हार गए, पांच राज्य में चुनाव हुआ हम कैसे हार गए। अगर कोई एक मूवी है, बहुत सारे पिक्चर बने, बैंडिट क्वीन बना, उसमें नरसंहार दिखाया गया, बहुत सारी पिक्चर देश भर में बनी है, हैदर, शिकारा, रोजा दिखाया गया, सब में <clears throat> नरसंहार दिखाए गए, मर्डर रोज पिक्चर में दिखाए जाते हैं। अगर किसी के साथ नरसंहार हुआ तो उस बेचारे को एक स्टोरी बत्तीस साल से भाजपा नहीं ला रही थी क्योंकि भाजपा की सरकार थी सहयोग से, कांग्रेस नहीं ला रही थी क्योंकि <clears throat> हिंदुओं की बात को वो उठाएंगे नहीं, फिर बोलेंगे वोट नहीं मिला। खैर बात यहाँ हिंदू मुस्लिम की नहीं, किसी भी एक प्रजाति को खोज खोज के मारना, उसके कैंप में जाके मारना, उसके लोगों को इकट्ठा सामने खड़ा करके मारना, और वो बेचारा अपने आप को मान लो कि कोई आदमी दिखा रहा है तो उसको देखने ना देना, ये तो गजब की तुगलकी फरमान है कि 22 मार्च से 21 अप्रैल तक पिक्चर नहीं देखने देंगे, फिर कहेंगे ईवीएम हैक हो गया। तो दोस्तों ये जो इन लोग की जो है, इसी वजह से बत्तीस साल से बेचारे, बत्तीस साल से बेचारे कश्मीरी हिंदू जो हैं अपने ही देश में शरणार्थी कैंप में बने हुए हैं, शरणार्थी कहे जाते हैं, रिफ्यूजीज कहे जाते हैं, अपने ही देश में, अपने ही देश के एक राज्य से निकाल दिए गए। भाई चार लाख लोग निकाल दिए गए, कुछ लोग मान लो इस पिक्चर में सात लाख कह रहा है, हम चार ही लाख मान रहे हैं, चार लाख लोग घर छोड़े होंगे तो शौक से छोड़ दिए होंगे अपना बना बनाया मकान, आप अपना मोबाइल नहीं छोड़ते हो। चार लाख लोग शौक से अपना मोबाइल, लोग कहते हैं कि कुछ हुआ ही नहीं था, चार लाख लोग शौक से जो है अपना मकान छोड़ दिए, अपना घर छोड़ दिए, अपने सेब के बगान छोड़ दिए, अपनी जमीन जायदाद छोड़ दिए और आ गए कैंप में। आप कैंप में फाइव स्टार व्यवस्था दे रहे थे, वो कैंप में आ गए। तो ये वो लोग हैं जो बत्तीस साल से कोई उनको पूछे, उनके बारे में पूछे, कोई उनके बारे में पूछने वाला नहीं था, किसी ने उनकी सुध नहीं ली।
उसमें अनुपम खेर जो है कश्मीरी पंडित के रूप में है, मिथुन जो है कि सरकार के प्रतिनिधि के रूप में है, ऐसे एक मीडिया के प्रतिनिधि हैं, उनके दोस्त एक पुलिस के हैं, एक आर्मी के हैं। और दिखाया कि मतलब अनुपम खेर की सुध जो है इन चारों दोस्तों ने नहीं ली, यानी जो कि कश्मीरी हिंदुओं के दोस्त बनते रहे होंगे। आर्मी ने अपनी आंख बंद कर ली, कैंप में ही रह गए, बैरक में। पुलिस ने जो है कि कुछ नहीं किया, पुलिस ने मान लो कुछ किया भी तो उनको मार देते थे वो आतंकवादी, वो तो उन्हीं के फेवर में हो गए कि भैया जान बचाने के लिए। सरकार ने फ़ोन उठाना बंद कर दिया, सरकार और इन लोगों की बात भी नहीं उठने दी, क्योंकि इनकी बात अगर उठेगी तो इसमें बीजेपी भी जाएगी, कांग्रेस भी जाएगी, महबूबा मुफ्ती भी जाएंगी, और जो है अब्दुल्ला जो है, जो शेख अब्दुल्ला और ये फारूक अब्दुल्ला और ये सब है, इन ये भी जो है तो हमाम में सब नहीं, इसलिए सबने मिलके इनकी सुध नहीं ली। और उसमें जो कांग्रेस की गवर्नमेंट भी नहीं थी। अब कांग्रेस ही क्यों कर रहा है? कांग्रेस की तो गवर्नमेंट भी नहीं थी, कांग्रेस की तो कोई गलती भी नहीं थी, बल्कि राजीव गांधी जी ने तो संसद का घेराव किया था कश्मीरी पंडितों के लिए बात उठाने के लिए। लेकिन विनाश काले विपरीत बुद्धि कहा जाएगा कि ये जो है धारा 144 लगा दिए, जिसमें कि तीन लोग से ज्यादा इकट्ठे नहीं हो सकते, यानी भीड़ को इकट्ठा ही नहीं होने देंगे। <coughs> मतलब एक पिक्चर इतना इंपैक्ट डाल सकती है सरकार पे, भाई जितना विरोध करोगे उतना ज्यादा जो है कि उसका जो है कि नाम होगा, उतना ज्यादा लोग देखेंगे जितना तुम दबाओगे। विवेक अग्निहोत्री के लोग बुराइयां कर रहे हैं देश भर में। विवेक अग्निहोत्री एक पिक्चर का डायरेक्टर है, हमें रोजा पिक्चर के डायरेक्टर का नाम नहीं पता, हैदर का नहीं पता, हमें शोले पिक्चर का डायरेक्टर का नाम नहीं पता, हमें डीडीएलजे का नहीं पता। पिक्चर अच्छी लगती है तो देखता है आदमी, पिक्चर अच्छी लग रही है तो देख रहे हैं। इसमें तुम विवेक अग्निहोत्री के पीछे पड़ गए हो क्यों? क्योंकि उसने जो है रियल फैक्ट्स पे एक डॉक्यूमेंट्री तैयार की है, और जिसमें जो है भाई <clears throat> विवेक अग्निहोत्री के पीछे पूरा लेफ्टिस्ट इसलिए पड़ गए क्योंकि वो लेफ्टिस्ट के पीछे पड़ गए पिक्चर में। उन्होंने जो है जेएनयू से लेकर के हर जो है मार्क्सवादी और लेफ्टिस्ट विचारधारा को जो है एक्सपोज किया। तो अब ये लोग सोच रहे विवेक अग्निहोत्री के पीछे, भाई उसका तो नाम हो रहा है उतना ही ज्यादा जितना तुम उसको जो है कि अनसंड बोल रहे हो। लोगों को लग रहा है कि तई सही सही जगह चोट मारा है उसने, उसने सही चीज बताई, क्योंकि वो भी उन्हीं लोगों के साथ पढ़ा हुआ है, गौरी लंकेश के साथ पढ़ा हुआ बंदा है, उन्हीं जो है मार्क्सिस्ट अर्बन नक्सल बुक लिखी है उसने। विवेक अग्निहोत्री की बुक का नाम है अर्बन नक्सल, तो उसने ये टर्म दिया है। तो अब इन लोग को लगता है ये तो हमारे बीच का आदमी था, ये तो जेएनयू का ही था, इसको तो सब पता है ये कैसे ब्रेन वॉश किया जाता है। तो इसलिए अब सब उसके पीछे पड़ गए कि विवेक अग्निहोत्री को जो है कि बदनाम कर दो। मतलब कि ये इन लोग का पूरा एक प्रोपेगेंडा होता है कि इस आदमी के खिलाफ हर चीज चलाओ, बदनाम कर दो, लेकिन उसका उतना ही नाम होगा। और क्या, कोई फिल्म के एक्टर को जानता था, आज डायरेक्टर को जान रहा है। बिहार दिवस दोस्तों 22 मार्च को मनाया जाता है। 22 मार्च 1912 को दोस्तों बिहार जो है बंगाल से अलग हुआ था। 22 मार्च 1912 को बिहार जो है बंगाल से अलग हुआ था दोस्तों। कभी बिहार को हम मगध कहते थे, पटना को पाटलिपुत्र कहते थे, चाहे धनानंद राव, चाहे चंद्रगुप्त मौर्य रहे हो या सम्राट अशोक रहे हो या बिंदुसार रहे हो, इस मगध साम्राज्य को जो है अफगानिस्तान तक जो है कि सीमाओं को ले गए थे एक समय में। ये बिहार जो कि स्वर्ण अयस्क भंडार का सबसे बड़ा जो है स्टोर है, 44% गोल्ड और रिजर्व यही है। जहां पटना में दोस्तों अभी जो है डॉल्फिन का कंजर्वेशन सेंटर बनाया गया है। ये वही बिहार है दोस्तों जहां पे अभी बुद्धिस्ट कॉन्क्लेव हुआ है। तो दोस्तों अंग्रेजों ने इसका जो है निर्माण किया था, ठीक है। इस बार की जो थीम है वो है जल जीवन हरियाली, ठीक है, जल जीवन और हरियाली। दोस्तों बिहार के मुंगेर में साढ़े चौदह किलोमीटर का ब्रिज एक ओपन हुआ है। किस नदी पर ओपन हुआ है बताएंगे? एथेनॉल पॉलिसी लाने वाला पहला राज्य जो है बिहार है। दोस्तों किस कंपनी ने इलेक्ट्रॉनिक्स रिवर्स कॉमर्स कंपनी यंत्र का अधिग्रहण किया? Which company acquired electronics reverse commerce company Yantra? तो दोस्तों यंत्र का जो है अधिग्रहण जो है एक्विजिशन जो है वो फ्लिपकार्ट ग्रुप ने किया है। किसने किया है? फ्लिपकार्ट ने किया है, ठीक है। दोस्तों वित्त वर्ष 2022-23 के लिए किस राज्य ने अपने बजट में बच्चों का भी बजट पेश किया था? तो बच्चों का बजट दोस्तों मध्य प्रदेश ने पेश किया था। बच्चों का बजट किसने पेश किया था? मध्य प्रदेश ने पेश किया था। क्लियर है? बाल बजट। भारत का पहला मेडिकल सिटी इंद्रायणी मेडिसिटी किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? किस राज्य में स्थापित किया जाएगा दोस्तों मेडिकल सिटी इंद्रायणी मेडिसिटी? तो ये दोस्तों महाराष्ट्र के पुणे में स्थापित किया जा रहा है भारत का पहला मेडिकल सिटी। भारत का पहला साइंस सिटी भी दोस्तों यहीं पर पुणे में साइंस सिटी बनाने की राजीव गांधी जी के नाम से बात की गई थी, है कि नहीं?
दोस्तों डीपीआईआईटी के अनुसार सरकार ने स्टार्टअप के लिए कंपनियों में किए गए डेप्ट इन्वेस्टमेंट को इक्विटी शेयर में कन्वर्ट करने की समय सीमा को पांच साल से बढ़ा के कितने साल कर दिया है? तो पांच साल से बढ़ा के दोस्तों दस साल कर दिया। पांच साल से बढ़ा के कितना कर दिया है? दस साल कर दिया, ठीक है। दोस्तों जय शाह को एक साल की अवधि के लिए एशियन क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है। एशियन क्रिकेट काउंसिल का मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों ये कोलंबो श्रीलंका में है। दोस्तों कोलंबो श्रीलंका के त्रिंकोमाली में इंडियन ऑयल के साथ टाई अप हुआ है, अदानी के साथ टाई अप हुआ है, एनटीपीसी के साथ भी श्रीलंका का टाई अप हुआ है, एग्जिम बैंक ने भी इसको लोन दिया है। श्रीलंका की हम लोग चौतरफा मदद करें, एसबीआई ने भी अभी इसको लाइन ऑफ क्रेडिट दिया एक बिलियन डॉलर का, है कि नहीं? वैसे श्रीलंका की पुरानी कैपिटल कोलंबो है, अब इसकी कैपिटल है श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे। दोस्तों भारतीय सेना ने किस देश के साथ नौवां संयुक्त सैन्य अभ्यास लेमितिये आयोजित किया है? तो लेमितिये दोस्तों इन्होंने सेशल्स के साथ किया है। मामा श्री ने भाई से पाक मांगा, तो इसमें दोस्तों मॉरिशस, मालदीव, श्रीलंका, नेपाल, भारत, इंडोनेशिया, सेशल्स और पाकिस्तान, इतने देशों की जो करेंसी है रुपया। और सेशल्स की जो कैपिटल है वो है विक्टोरिया। क्या है दोस्तों? सेशल्स की जो कैपिटल है वो विक्टोरिया है, ठीक है। क्या है? विक्टोरिया है। ओके, समझ गए। तो दोस्तों ये अफ्रीका के पास यहां पर है, इसके बाद इंडिया यहां पे है, ठीक है। बात समझ आ रही? थोड़ा और दब जाना, इंडिया मिल जाएगा, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। दोस्तों भारत के रक्षा सचिव डॉक्टर अजय कुमार ने गोवा में किस भारतीय तटरक्षक जहाज को कमीशन किया है जो 105 मीटर ऑफशोर पेट्रोल वेसल वर्ग में दोस्तों पांचवी है? तो दोस्तों यहाँ पे इंडियन कोस्ट गार्ड शिप का नाम क्या है जो पांचवी है दोस्तों? छह में पांचवी है, है ना। तो दोस्तों ये पांचवी जो है उनका, उसका नाम है सक्षम। क्या नाम है? सक्षम नाम है। क्लियर है पांचवी का। इस पांचों का नाम मैं आप लोग को एक सेशन में बता चुका हूं, सजग, सचेत, सक्षम, ऐसे करके था ना। तो दोस्तों ये आज के समाचार थे जो समाप्त हुए। कल का थोड़ा सा रिवीजन कर लिया जाए फटाफट एक बार। दोस्तों यूपी ने जो है न्यू सोलर ओपन एक्सेस में जो है कैपेसिटी में जो है सबसे ज्यादा इंस्टॉलेशन किए हैं। कर्नाटका इस लिस्ट में टॉप रहा है, 38% इंडिया का जो cumulative open access solar installation है उसमें उसने टॉप किया है। दोस्तों राजस्थान ने जो है सोलर एनर्जी में जो है टॉप किया है और रिन्यूएबल एनर्जी में तमिलनाडु ने टॉप किया है और गुजरात ने सोलर रूफटॉप में दोस्तों टॉप किया है, सोलर रूफटॉप इंस्टॉलेशन में। दोस्तों केंद्रीय रक्षा राजमंत्री रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने बेंगलोर कर्नाटक में जो है एक न्यू फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम जो है इंटीग्रेशन कॉम्प्लेक्स की जो है उद्घाटन किया है। इसे किसके द्वारा बनाया गया? DRDO and Larsen and Toubro के द्वारा। 45 दिन के रिकॉर्ड समय में वन एक लाख तीस हजार स्क्वायर फीट के क्षेत्र में निर्माण किया गया। सात मंजिला इमारत है। दोस्तों जो यहाँ पे मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट की बात हो रही है, मातृ मृत्यु दर की, तो दोस्तों वो 103 हो गई है 113 से 103 प्रति एक लाख लाइव बर्थ पे 103 माताओं की मृत्यु हो रही है भारत में। केरल में 30 माताओं की मृत्यु हो रही है एक लाख बर्थ पर। जो 2030 का जो एम है दोस्तों 70 मृत्यु प्रति एक लाख लाइव बर्थ, उससे बहुत कम है। ठीक है, अभी 2020 तक का टारगेट है 100 मृत्यु प्रति एक लाख लाइव दर तक लाना। इसमें नाइन स्टेट लाए जा चुके हैं और जो है 2030 तक 70 तक लाना है। ओके दोस्तों, नॉर्वे के एकर ग्रुप ने, नॉर्वे के, केरल के वॉन मोटो ने और हिंदुस्तान शिपयार्ड ने मिलकर दोस्तों स्पीड बोट बनाने के लिए एक त्रिपक्षीय एग्रीमेंट किया है, तीन पार्टी वाला एग्रीमेंट किया है। प्रिट्जकर अवार्ड जो आर्किटेक्चर के लिए दिया जाता है दोस्तों, उसे दिबेदो फ्रांसिस केरे को दिया गया है, जो बुर्किना फासो साउथ अफ्रीका के एक जो है आर्किटेक्ट है। दोस्तों आठवें एमएसएमई जो है अवार्ड में MSME bank of the year का एसोचैम अवार्ड जो है वो किसे मिला है? कर्नाटका बैंक को मिला है। कर्नाटका बैंक को दोस्तों ये अवार्ड मिला है। दोस्तों एनएआरसीएल बैड बैंक में आईसीआईसीआई बैंक ने 5 परसेंट का शेयर लिया है और एनएआरसीएल में दोस्तों दो परसेंट का शेयर जो है वो पंजाब एंड सिंध बैंक ने लिया है। एनएआरसीएल के हेड हैं पद्म नायर। दोस्तों India Japan annual summit, Bharat Japan वार्षिक शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो फुमियो किशिदा आए थे दोस्तों, नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। दोस्तों दिल्ली मेरठ रैपिड रेल कॉरिडोर बन गया है। दोस्तों कोचों के लिए जो है एनसीआरटीसी द्वारा जो है कोचेज इसके लॉन्च किए गए हैं। एनसीआरटीसी की स्थापना किस साल हुई थी? तो ये 2013 में इसकी स्थापना हुई थी। फ्लिपकार्ट हेल्थ प्लस के नए सीईओ किसे बनाया दिया गया है? प्रशांत जावेरी को फ्लिपकार्ट हेल्थ प्लस का सीईओ बना दिया गया है।
कौन सा बैंक भारत फ्रांस कॉरिडोर में कंपनियों को सहायता देने के लिए बिजनेस फ्रांस के साथ समझौता करने वाला, एग्रीमेंट करने वाला पहला भारतीय बैंक बन गया है? तो ये कोटक महिंद्रा बैंक बन गया, कोटक महिंद्रा बैंक उदय कोटक। एसबीआई ने दोस्तों इनोवेशन, इंक्यूबेशन और एक्सिलरेशन सेंटर जो है कहाँ ओपन किया है? तो ये हैदराबाद में ओपन किया है। कहाँ ओपन किया है? हैदराबाद में ओपन किया है, ठीक है। उस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी का नाम बताइए जिसे मालदीव स्पोर्ट्स अवार्ड में स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो दोस्तों मालदीव स्पोर्ट्स अवार्ड में स्पोर्ट्स आइकन अवार्ड से सुरेश रैना जी को सम्मानित किया गया। सुरेश रैना जी को आईपीएल का कोई टीम खरीदा कि नहीं खरीदा बताओ? सुरेश रैना जी जो है भी खुद भी कश्मीरी पंडित हैं दोस्तों, इधर यूपी में जो है गाजियाबाद साइड में रहते हैं। और सुरेश रैना बहुत ही उम्दा खिलाड़ी हैं दोस्तों। पिछले साल चेन्नई सुपर किंग में नहीं गए थे कोरोना की वजह से, क्या पैसा इंपॉर्टेंट नहीं, जिंदगी इंपॉर्टेंट है, इस बार इनको कोई खरीदा ही नहीं कि जाओ पहले तुम अपना पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है ना, जाओ एंजॉय करो। तो मालदीव स्पोर्ट्स अवार्ड में दोस्तों इन्हें स्पोर्ट्स आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। मालदीव की कैपिटल माले है दोस्तों, करेंसी है रुपया। मालदीव के विदेश मंत्री अब्दुल्ला शाहिद हैं, जिन्हें यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का हेड बनाया गया। दोस्तों सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला बहुत बड़ा मेला होता है दोस्तों, बहुत ही वर्ल्ड फेमस मेला होता है। इसमें थीम स्टेट जो है चुना गया है जम्मू कश्मीर, और दोस्तों पार्टनर नेशन चुना गया है उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद में लाल बहादुर शास्त्री जी का निधन हुआ था। ताशकंद फाइल भी विवेक अग्निहोत्री ने बनाई थी। भारत बायोटेक जिसकी हेड है सुचित्रा इल्ला, कृष्णा इल्ला, जिन्हें सीआईआई साउदर्न रीजन का हेड बनाया गया है। हैदराबाद की भारत बायोटेक है जिसने कोवैक्सीन बनाई थी। उसने टीबी के वैक्सीन के लिए किस देश की बायो बा, जो है फर्म बायोफैब्री के साथ टाई अप किया है? तो दोस्तों इन्होंने स्पेन की कंपनी बायोफैब्री के साथ टाई अप किया है। स्पेन की कंपनी जो है, स्पेन की कैपिटल मैड्रिड है, करेंसी यूरो है। स्पेन में ही United Nation World Tourism Organisation का हेडक्वार्टर है। दोस्तों जम्मू यूनिवर्सिटी, जम्मू यूनिवर्सिटी ने सेड्यूलिटी सॉल्यूशन के साथ करार किया। जम्मू यूनिवर्सिटी ने सेड्यूलिटी सॉल्यूशन के साथ क्या किया है? करार किया है। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। किस फिल्म निर्माता को रॉयल नाइटहुड से सम्मानित किया गया है दोस्तों? रॉयल नाइटहुड से किसे सम्मानित किया गया है? स्टीव मैक्वीन को सम्मानित किया गया। दोस्तों अभी नाइटहुड की उपाधि भी ब्रिटिश राज परिवार ने क्लाइव लॉयड को दी थी, वेस्ट इंडीज के पूर्व क्रिकेटर।
और दोस्तों इसके पहले एक फार्मूला वन रेसर को नाइटहुड की उपाधि दी थी लुइस हैमिल्टन को, जो मर्सिडीज चलाते हैं और यूके के ही रहने वाले हैं। इंस्टाग्राम की जगह रॉस ग्राम किस देश में लॉन्च किया? रॉस से रसिया, यानी रशिया ने लॉन्च किया। इंस्टाग्राम, फेसबुक सबको इसने प्रतिबंधित कर दिया है, तुम हमारे यहाँ नहीं चलोगे, ठीक है। तो दोस्तों यूके चिल्ड्रन बुक अवार्ड के लिए किसे चुना गया है? तो दोस्तों मंजीत मान ने जो है अपनी बुक द क्रॉसिंग के लिए प्रेस्टिजियस योटो कार्नेगी मेडल जीता है। वीमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड में दोस्तों 75 महिला उद्यमियों को सम्मानित किया जाएगा। 75 वर्ष पूरे होने पे दोस्तों सशक्त और समर्थ भारत के लिए उनके योगदान का जश्न मनाने के लिए 75 महिलाओं को सम्मानित किया जाएगा। दोस्तों अगले पाँच साल में तीन लाख बीस हजार करोड़ का निवेश जो है जापान करेगा। अभी जापान के साथ 75 बिलियन यूएस डॉलर का करेंसी स्वैप एग्रीमेंट भी हुआ था। जापान के जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं शिंजो आबे, उन्हें दोस्तों नेताजी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था 23 जनवरी को पराक्रम दिवस के दिन। ठीक है, कोई भी डाउट हो दोस्तों अनअकैडमी पे आप पूछ सकते हैं, कोई भी इनअप्रोप्रिएट लगे रिपोर्ट कर सकते हैं। फाइल जो है कि यहाँ पे फॉर्म डिस्क्रिप्शन में होगा। और दोस्तों जो है जी ए बाई piyush Sir पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा, है ना। पिछले चार पाँच दिन के पीडीएफ मैंने कल आपको दे दिए हैं जी ए बाई piyush Sir टेलीग्राम पे, है ना। जिन लोग को ने नहीं मिला है वो लोग जाकर के अभी ही टेलीग्राम को फॉलो कर लें और देख लें, ठीक है। क्लियर है, याद रहेगा। थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। मिलते हैं तीन बजे, ठीक है, और पाँच बजे भी आज क्लास होगी। ओके, बहुत बढ़िया। संगीता करी सर आज क्लास अच्छे से चली, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। संगीता करी नो स्पीड, हाँ यार बहुत स्पीड में मैं पढ़ा देता था, छः बज के चौदह मिनट पे ही कल ख़त्म हो गया। तो मैंने कहा तो टाइम तो पर्याप्त मिल जा रहा है हम लोग को, तो हम लोग क्यों ना एक्स्ट्रा फैक्ट्स पे भी बात कर लें, तो इसलिए हमने आज बात कर ली। Okay, bye bye.